Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और आप YouTube पर आपका YouTube का चैनल है तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं मोनेटाइजेशन के एक बहुत बड़े अपडेट के बारे में आपको बताने वाला हूं। तो ये वीडियो आपको देखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इस वीडियो को नहीं देखेंगे तो हो सकता है कि आपका चैनल मोनेटाइज भी हो जाए, लेकिन जो आपके पैसे हैं वो आपके बैंक अकाउंट में नहीं आएंगे। तो ये बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें और उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि YouTube पर YouTube monetization को ऑन करवाने के लिए आपके चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का जो क्राइटेरिया है वो पूरा होना चाहिए। उसके बाद आप अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं और उसमें एडसेंस अकाउंट लिंक करते हैं। और मान लीजिए आपका चैनल मोनेटाइज भी हो जाता है, लेकिन उसमें आईडी वेरिफिकेशन फेल हो जाता है, जिसकी वजह से बैंक में आपके पैसे नहीं आते। तो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि आज से पाँच साल पहले आपको जो आईडी वेरिफिकेशन के लिए डॉक्यूमेंट जो उसमें से अपलोड करने होते थे, उसमें आपको पांच ऑप्शंस मिलते थे, पांच टाइप के डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर सकते थे, जिसमें आपका वोटर आईडी कार्ड था, आपका ड्राइविंग लाइसेंस था, आपका पासपोर्ट था, आपका पैन कार्ड था और आपका आधार कार्ड था। लेकिन पिछले तीन साल से आपका आधार कार्ड उसमें से हटा दिया गया था और अब ऐसा हुआ है कि आपका जो पैन कार्ड है वो भी उसमें से हटा दिया गया है। और आप जो आईडी वेरिफिकेशन कर रहे हैं, आप में से काफ़ी सारे लोग अभी भी पैन कार्ड यूज़ करके ही अपना आईडी वेरिफिकेशन कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनका आईडी वेरिफिकेशन फेल हो रहा है। तो ये काफ़ी बड़ा अपडेट है कि अब इसमें से पैन कार्ड भी हटा दिया गया है। अब आपके पास सिर्फ तीन टाइप के डॉक्यूमेंट रह गए जो आप उसमें अपलोड कर सकते हैं, आपका ड्राइविंग लाइसेंस, आपका पासपोर्ट और आपका वोटर आईडी कार्ड। अगर इन तीनों में से कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप इसके लिए जल्दी से अप्लाई करें, इन डॉक्यूमेंट्स को बनवा लें। और अब आप जैसे इसमें वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, टेक एक्शन का और रिटर्न टू ओल्ड प्रोसेस का। रिटर्न टू ओल्ड प्रोसेस पे जब आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन टाइप के डॉक्यूमेंट ही आपको दिख रहे हैं, ड्राइविंग लाइसेंस, आपका वोटर आईडी कार्ड और आपका पासपोर्ट। इन तीनों में से कोई भी डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे अपलोड करके अपना आईडी वेरीफाई करवा सकते हैं। और टेक एक्शन पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कैमरा ओपन हो जाएगा और आपको ऐसे अपना आईडी वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा। अपनी जो भी आईडी है, जो भी डॉक्यूमेंट है, वो आपको ऐसे पकड़ के अपना आईडी वेरिफिकेशन आपका हाथों हाथ हो जाएगा। बहुत ही जल्दी हो जाता है, ये ऑनलाइन प्रोसेस होता है।
तो आप किसी भी तरीके से अपना जो आईडी वेरिफिकेशन वो करवा सकते हैं। बस एक ही कंडीशन है कि अब आपके पास सिर्फ तीन डॉक्यूमेंट्स रह गए हैं जो आप उनमें से अपलोड कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस, आपका वोटर आईडी कार्ड और आपका पासपोर्ट। इन तीनों में से कोई भी अगर एक डॉक्यूमेंट आपके पास है तो आप उसे आईडी वेरिफिकेशन करवा सकते हैं और अपने चैनल से अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको इस अपडेट के बारे में बता दिया है। अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। Thank you.